आज मैं आपको एक ऐसा business बताने वाला हूं जिसमें आप गोबर से बनाओ पैसा। इतना पैसा आपको कोई जॉब नहीं दे सकती जितना पैसा आप गोबर से कमा सकते हो। अब जैसे कि किसान जब फसल करते हैं तो वो अपने खेत में यूरिया, डीएपी, रासायनिक खाद डालते हैं, लेकिन अब इस खाद के जरिए वो इतना ज़्यादा अनाज उत्पाद नहीं कर पा रहे हैं जितना वो पहले करते थे। आज के टाइम पर रासायनिक के दुष्ट प्रभाव यानी हानिकारक प्रभाव ज़्यादा हैं और लाभ प्रभाव कम है। अब यह इसलिए है क्योंकि जो पहले खेती करते थे उसमें जीवांश की मात्रा काफ़ी अच्छी थी, जिसके कारण थोड़ा रासायनिक खाद डालने से अच्छा उत्पाद ले लेते थे। पहले जैसे कि 1950 में हम अपनी ज़मीन में एक किलो रासायनिक खाद डालते थे तो उससे जो उत्पाद में वृद्धि होती थी वो 25 किलो की होती थी। उसके बाद 1975 में हम अपनी ज़मीन में एक किलो रासायनिक खाद डालते थे तो उससे जो उत्पाद में वृद्धि हुई वो केवल 15 किलो की हुई। उसके बाद फिर 2006 आते आते जब हम अपनी ज़मीन में एक किलो रासायनिक खाद डालते थे तो उससे जो उत्पाद में वृद्धि हुई वो केवल 6 किलो की हुई। इसी कारण अब किसान ज़्यादा उत्पाद करने के लिए ज़मीन में ज़्यादा रासायनिक खाद डालता है, जिससे ज़मीन में जो जीवांश की मात्रा है वो भी खत्म होती जा रही है और ज़मीन का जो कार्बन है वो भी कम होता जा रहा है। अब जो कि डीएपी और यूरिया में जितने पोषक तत्व हैं उससे कई गुना पोषक तत्व तो केंचुए खाद में है। अब जो कि किसान रासायनिक खाद छोड़कर केंचुए का खाद डाल रहे हैं, जिससे आगे चलकर जो जमीन है वो ऑर्गेनिक में कन्वर्ट हो जाएगी और जो गोबर से बना केंचुए का खाद होता है वो जमीन के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है और इससे अनाज उत्पाद में बहुत ही ज़्यादा वृद्धि होती है। तो आगे चलकर केंचुए का खाद ही चलने वाला है जो कि गोबर से बनाया जाता है। तो आप भी vermicompost यूनिट खोल सकते हो जो कि गोबर से खाद बनाने का business. आगे चलकर हर किसान इसी खाद को अपने खेतों में डालने वाला है क्योंकि इस खाद से अनाज में बहुत ही ज़्यादा वृद्धि होती है। तो आप vermicompost यूनिट कैसे खोल सकते हो, चलो मैं आपको बताता हूँ। और इस business में बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट है क्योंकि गांव में गोबर इजीली मिल जाता है जो कि बहुत ही सस्ता, जिसके कारण आप इस business से अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। और इस खाद की इंडिया में बहुत ही ज़्यादा डिमांड है। अगर आप अपने यहाँ पर गोबर से खाद बनाने का business स्टार्ट कर लेते हो तो आपके यहाँ पर यह इजीली बिक जाएगा क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा है। तो चलो अब मैं आपको बताता हूँ आप इस business को कैसे स्टार्ट कर सकते हो। तो इस business के लिए सबसे पहले गोबर की जरूरत पड़ती है और गोबर के बेड बनाए जाते हैं, जैसे कि चार फीट चौड़े और तीस फीट लंबे। अब आप इसे पैंतीस भी कर सकते हो, चालीस भी कर सकते हो, पच्चीस भी कर सकते हो, बीस भी कर सकते हो, मतलब जगह के हिसाब से आप इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हो। तो मैं आपको चार फीट चौड़ा और तीस फीट लंबा बता रहा हूँ। तो सबसे पहले बेड में नीचे पन्नी बिछा देनी है। पन्नी बिछाने के बाद फिर आपको बेड में जो कि ईंट लगा देनी है। ईंट लगाने के बाद फिर इस बेड में गोबर भर देना है, जो कि जितने बेड बनाए हैं सारे बेड में गोबर भर देना है। गोबर भरने के बाद फिर इन बेड पर पाँच छह दिन पानी डाला जाता है, यानी गोबर को ठंडा किया जाता है। जब गोबर ठंडा हो जाता है तो उसके बाद फिर इन बेड पर केंचुए डाले जाते हैं। यह ऑस्ट्रेलियन केंचुए होते हैं। उसके बाद इन सारे बेड को नेट से ढका जाता है। उसके बाद फिर इन बेड पर रेनगन से हर दिन पानी देना होता है। तो यह बेड में जो कि साठ से सत्तर दिन में केंचुए गोबर को खाद में कन्वर्ट कर देते हैं। फिर इन बेड में से खाद को निकाला जाता है। उसके बाद फिर मशीन से छाना जाता है। छानने के बाद यह जो खाद होता है वह बनकर तैयार हो जाता है। फिर इस खाद को पैकेटों में, कट्टों में पैक कर दिया जाता है बेचने के लिए। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की और प्रॉफिट की। इस business में कितना खर्चा आएगा, कितना प्रॉफिट होता है। तो एक बेड में जो कि पंद्रह क्विंटल गोबर की जरूरत पड़ती है, जो कि पंद्रह क्विंटल गोबर का प्राइस आठ सौ रुपए के समथिंग होता है। और एक बेड के लिए साढ़े तीन सौ रुपए तक की पन्नी आती है। और एक बेड के लिए तीस किलो केंचुए, जो कि एक किलो केंचुए डेढ़ सौ रुपए के मिल जाएंगे, जो कि तीस किलो केंचुए चार हजार पाँच सौ रुपए के होते हैं। फिर बेड पे ऊपर बिछाने के लिए तो एक बेड के लिए दो सौ रुपए तक की मैटी आएगी और एक बेड के लिए साढ़े बारह सौ रुपए तक की ईंटें आएंगी। तो ये सारे टोटल रुपए हो गए सात हजार सौ रुपए। अब लेबर कॉस्ट, पानी और पैकिंग वगैरह सारा कुछ मान के चलिए एक बेड जो कि नौ हजार रुपए में तैयार हो जाएगा, जो कि पैकिंग फैकिंग करके सारा कुछ माल को बेचने के लिए। अब एक बेड में जो कि छह कुंटल खाद निकलता है, तो एक किलो खाद की कीमत जो कि सात से पंद्रह रुपए तक होती है, जो कि सातवीं, आठवीं, दसवीं, बारहवीं, जो कि एरिया के हिसाब से, एरिया के हिसाब से इसका प्राइस होता है। अब आप आठ रुपए मान के चलिए, अगर आठ रुपए किलो गया खाद तो जो छह कुंटल खाद जो कि चार हजार आठ सौ रुपए का होगा एक बेड से। अब खर्च कितने का आ रहा है, नौ हजार रुपए का, लेकिन बिक कितने का रहा है, चार हजार आठ सौ रुपए का। तो जो नौ हजार रुपए का खर्च आ रहा है ये सिर्फ एक बार आएगा। अगर आपने एक बार बेड में से खाद निकाल कर बेच दिया, उसके बाद तो फिर आपको ना पन्नी लेनी, ना केंचुए लेने, ना ईंट लेनी, बस आपको उस बेड में गोबर को डालना है और उसके बाद फिर आपको साठ से सत्तर दिन बाद जो खाद है वो बनकर तैयार हो जाता है। तो फिर पैक करके सेल करना है। फिर एक बेड में जो कि हजार से पंद्रह सौ रुपए का खर्चा आया करेगा, जो कि गोबर, लेबर, पैकिंग, पानी का, और एक बेड से जो कि चार हजार आठ सौ रुपए का खाद बनकर तैयार हुआ करेगा। और आप एक बेड से तीन से चार हजार रुपए कमाओगे। अगर आपने सौ बेड लगा लिए तो फिर आप एक बार में ही तीन से चार लाख रुपए कमाओगे। उसके बाद जब आप और ज्यादा बेड बढ़ाओगे तो आपको केंचुआ वगैरह कुछ नहीं खरीदने, क्योंकि एक साल में एक बेड से चार गुना केंचुआ तैयार हो जाते हैं, यानी चार बेड के केंचुए तैयार हो जाते हैं। तो आप इससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो, क्योंकि आपको गाँव में गोबर इजीली मिल जाएगा और आपकी इसमें एक बार इन्वेस्टमेंट आएगी फिर तो यह business आपको दबा के अर्निंग देगा। और आपके पास जब और ज़्यादा ऑर्डर्स आने लगे तो आपको इन बेड को बढ़ाते जाना है, क्योंकि इस खाद की बहुत ही ज़्यादा डिमांड है और इस खाद से खेती में बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलती है। और जब आपके पास और ज़्यादा केंचुए हो जाएँ तो आप केंचुओं को भी सेल कर सकते हो। और आपको केंचुआ वगैरह चाहिए और जैसे कि आपको ट्रेनिंग वगैरह चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दिया है, आप वहाँ पर ट्रेनिंग वगैरह केंचुआ वगैरह खरीद सकते हो और ट्रेनिंग ले सकते हो। तो आपको यह business कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो और ऐसे ही न्यू न्यू business आइडिया देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।